नमस्कार दोस्तों, apnipost में आपका एक बार फिर से स्वागत है। बॉलीवुड में बेल बैडमैन के नाम से मशहूर gulshan grover को कौन नहीं जानता। gulshan grover ने अपने फिल्मी कैरियर में जितनी भी फिल्में की उनमें अधिकतर उन्होंने नेगेटिव किरदार ही निभाए हैं। 21 सितंबर 1955 को पैदा हुए gulshan grover 66 वर्ष के हैं और नई दिल्ली में उनका जन्म हुआ था। आपको बता दें कि उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2001 तक कई फिल्मों में काम किया और इससे पहले भी वो फिल्मों में पूर्ण रूप से एक्टिव रहे हैं। आपको बता दें कि gulshan grover एक ऐसे अभिनेता हैं जिन्होंने कई कॉमेडी फिल्मों में भी काम किया है और लोगों ने उनके द्वारा की गई कॉमेडी को भी अपने सर आंखों पर बिठाया है। आपको बता दें कि बॉलीवुड में अमरीश पुरी के बाद अगर किसी भी विलन का नाम लिया जाता है तो उसमें gulshan grover को सर्वोपरि माना जाता है। आपको ये बात जानकर हैरानी होगी कि उन्होंने 1980 में हम पांच फिल्म से अपने कैरियर की शुरुआत की और इसके बाद एक दौर ऐसा आया कि हर फिल्म में लगभग gulshan grover तो दिखते ही थे। इसके बाद gulshan grover ने पीछे मुड़कर नहीं देखा। तेलुगु हो या पंजाबी या फिर बंगला फिल्में, उन्होंने हर फिल्म में काम किया। यहाँ तक कि उन्होंने इंग्लिश फिल्मों में भी काम किया है। ऐसे में gulshan grover का घर आज हम आपको दिखाएंगे। gulshan grover का घर बेहद ही खूबसूरत है और इस घर में उन्होंने अपनी सुविधा के अनुसार हर चीज़ को उपलब्ध करवाया है। घर के अंदर 8 कमरे हैं और एक स्विमिंग पूल भी बताया जाता है। gulshan grover को एक लग्जरियस लाइफस्टाइल जीने का शौक है, इसलिए इस घर को भी उन्होंने उसी अंदाज में सजाया है। आपको ये घर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आपको gulshan grover की कौन सी फिल्म सबसे ज़्यादा पसंद है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।